हेलो दोस्तों, राम राम, नमस्कार। सभी का हार्दिक स्वागत है Quality Education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं मोहन सिंह चौधरी सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, जैसा कि पता है आप लोगों को कि अपने यहाँ पर राजस्थान की कला और संस्कृति का जो विषय है वो मैं आपको आपके साथ में डिस्कस कर रहा था, जिसमें अपन सबसे पहले पढ़ रहे थे राजस्थान के दुर्ग के बारे में। राजस्थान के स्थापत्य कला का टॉपिक दुर्ग अपन पढ़े और दुर्गों में अपन ने काफ़ी सारे दुर्गों की बात करी। आज अपन जो नेक्स्ट दुर्ग पढ़ते हैं वो पढ़ेंगे हाड़ौती क्षेत्र के कुछ दुर्ग। हाड़ौती क्षेत्र में एक दुर्ग अपन को पढ़ना है गागरोन का, एक पढ़ा पढ़ना है बूंदी का दुर्ग। दोनों ही बड़े इंपॉर्टेंट दुर्ग हैं। अगर इन दुर्गों की बात करूं तो यदि अपन देखें तो ये दुर्ग बहुत महत्वपूर्ण दुर्ग है। दुर्गों के इतिहास पर अपन चलेंगे। जानकारी के लिए मैं सबको बता दूं, चाहे राजस्थान जो है किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं जो राजस्थान में है, या राजस्थान से संबंधित किसी भी भर्ती की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे यहाँ से कोर्स परचेज कर सकते हैं, कोर्स ले सकते हैं। बहुत बेहतरीन क्लासेज आप लोगों को यहाँ पर उपलब्ध होंगी। और देखो, मैं आप सब लोगों को एक बहुत बेहतरीन सूचना देने वाला हूँ, और सूचना ये है कि अगर मान लो आप यहाँ से कोर्स खरीदना चाहते हैं, आप हमारे यहाँ से कोर्स खरीदना चाहते हैं, एक अलग ही पेज में मैं इसको समझा रहा हूं आप लोगों को थोड़ा सा। अगर आप हमारे यहाँ से कोर्स खरीदना चाह रहे हैं, एक सेकेंड, आप अगर आप यहाँ से Quality Education के प्लेटफॉर्म से, ऐप से आप कोर्स खरीदना चाहते हैं और आपको विशेष छूट चाहिए, तो देखो संस्था द्वारा जो छूट दी जा रही है वो तो आपको मिलेगी। इसके अलावा अगर आप मेरा कोड यूज करना चाहते तो मेरा कोड है एम एस टेन। आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर जो है मैसेज कर सकते हैं। एम एस टेन है कोड, तो इस कोड को अगर आप लगाएंगे तो आपको इस कोड पर दस परसेंट अतिरिक्त छूट मिलेगी कोर्स पर। दस परसेंट आपको कोर्स पर अतिरिक्त छूट मिलेगी, चाहे वो कोर्स आपका RAS Pre का हो, चाहे RAS Mains का हो, चाहे वो कोर्स आपका जो है LDC का हो, चाहे कोर्स आपका जो है CET का हो, चाहे आपके कोर्स REET का हो, सेकंड ग्रेड का हो, चाहे आपका फर्स्ट ग्रेड का हो, चाहे जेलर पुलिस के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो चाहे जेलर पुलिस के लिए आप कोर्स लेना चाहते हैं, यहाँ से किसी भी भर्ती का कोर्स हो, अगर आप वो कोर्स लेना चाहते हैं मेरा कोड लगा सकते हैं एम एस टेन। दी गई कॉन्टैक्ट नंबर पर जो है आप संपर्क करके भी ये बात पूछ सकते हैं। मेरा कोड आप यूज करेंगे तो आपको दस परसेंट अतिरिक्त छूट मिलेगी, यह आपके लिए सूचना है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट। आज का जो अपना दुर्ग रहेगा बेहतरीन दुर्ग रहेगा, और इस दुर्ग की बात करेंगे तो ये दुर्ग होगा अपना जिसका नाम है जैसलमेर का, ये सॉरी गागरोन का दुर्ग। गागरोन का दुर्ग रहेगा, बहुत ही बेहतरीन दुर्ग है। अगर इस दुर्ग के मायने देखें तो गागरोन का दुर्ग है, और गागरोन दुर्ग में अगर अपन बात करेंगे तो सबसे पहली बात आती है वही कि इसकी स्थिति कहाँ पर है। तो इसकी स्थिति की बात करते हैं तो स्थिति है इसकी झालावाड़ में, झालावाड़ जिले में है। झालावाड़ जिले में कहां पर स्थिति है इसकी? झालावाड़ जिले में। बात करेंगे श्रेणी कैसी है इसकी, इस दुर्ग की श्रेणी की बात करेंगे तो यह दुर्ग है जल या औदक दुर्ग का श्रेष्ठ उदाहरण। उदाहरण जल या औदक दुर्ग, जल या औदक दुर्ग है। तो सर ये किस नदी के किनारे है जो आप कह रहे हो? नदियों के संगम पर। कौन सी नदियों के संगम पर है ये दुर्ग? तो ये दुर्ग है आहू नदी, और इसके अलावा बात करते हैं तो एक नदी है काली सिंध नदी। एक तो आहू, एक है काली सिंध नदियों के संगम पर। काली सिंध नदियों के संगम पर कौन सा दुर्ग नदियों के संगम पर है? आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर। तो यह है कौन सा? गागरोन का दुर्ग। मेरे बच्चों गागरोन दुर्ग की बात करेंगे तो गागरोन दुर्ग के निर्माण की सबसे पहले तो देखेंगे इसका मुख्य दरवाजा। तो मुख्य दरवाजा कौन सा इसका? मुख्य दरवाजा बहुत इंपॉर्टेंट है मुख्य दरवाजा इसका, और ये है बुलंद दरवाजा। एग्जाम में आ चुका है। बुलंद दरवाजा मुख्य दरवाजा है, औरंगजेब द्वारा निर्मित करवाया गया था ये, औरंगजेब द्वारा निर्मित।
औरंगजेब द्वारा निर्मित, औरंगजेब द्वारा निर्मित करवाया गया। कौन सा दरवाजा निर्मित करवाया गया बताएंगे? औरंगजेब द्वारा और निर्मित करवाया गया कौन सा दरवाजा बताएंगे? बुलंद दरवाजा। आगे चर्चा करते हैं, बहुत बेहतरीन दुर्ग अपन पढ़ रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। गागरोन का दुर्ग हाड़ौती के अगर कोई मजबूत किले माने जाते हैं तो बूंदी का किला और गागरोन का किला, इनके बारे में अपन यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, याद रखना। सबसे पहले बात करते हैं निर्माण की, कि निर्माण इसका किसने करवाया? तो निर्माण करवाया डोड राजपूत, डोड राजपूत बीजल देव ने, डोड राजपूत बीजल देव ने करवाया था निर्माण, बीजल देव ने। सर कब करवाया निर्माण? ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में। और सर कब, यानी बारहवीं सदी में, बारहवीं सदी में निर्माण करवाया था। कब? ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में। किसने निर्माण करवाया? डोड राजपूत बीजल देव ने। ये बात आप ध्यान रखना। यदि इस दुर्ग के उपनाम देखेंगे तो क्या-क्या उपनाम है सर इसके? इसको कहते हैं धूलरगढ़, इसको धूलरगढ़ कहते हैं, धूलरगढ़। इसको कहते हैं डोडगढ़, इसको डोडगढ़ कहते हैं भाई, डोडगढ़ कहते हैं। अच्छा, पूछता है कि कौन से दुर्ग को डोडगढ़ के नाम से जाना जाता है, कौन से दुर्ग को धूलरगढ़ या डोडगढ़ कहते हैं भाई, है ना? किस दुर्ग को <coughs> डोडगढ़ या धूलरगढ़ कहते हैं? इसको कहते हैं गीदकगढ़ और गरगराटपुर। <coughs> गीदकगढ़, इसको गीदकगढ़ कहते हैं, ध्यान रखना, गीदकगढ़, गीदकगढ़। इसको कहते हैं, ध्यान रखना, गरगराटपुर, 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 इसको गरगराटपुर कहते हैं। इसको ये अपन औदक दुर्ग की श्रेणी में रखते हैं। औदक दुर्ग है राजस्थान का, कौन सा दुर्ग औदक दुर्ग है? यह है गागरोन का दुर्ग। अगर इसकी बात करेंगे तो आगे चर्चा करते हैं। ये दुर्ग बहुत ही शानदार दुर्ग है। अगर इसकी बात करें अपन तो यदि देखें इस दुर्ग के बारे में तो ये दुर्ग जो है बिना किसी नींव के एक मजबूत चट्टान पर खड़ा है। और किस चट्टान पर, तो देखो यह दुर्ग बिना किसी नींव के, बिना किसी नींव के, बिना किसी नींव के, यानी नींव नहीं भरी है इसकी, बिना किसी नींव के मुकुंदरा हिल्स की चट्टान पर, मुकुंदरा हिल्स, मुकुंदरा हिल्स की चट्टान पर, हिल्स की चट्टान पर, किसकी चट्टान पर? मुकुंदरा हिल्स की चट्टान पर खड़ा है।
मुकुंदरा हिल्स की चट्टान पर खड़ा है। कौन सा दुर्ग खड़ा है? गागरोन का दुर्ग। राजस्थान का एकमात्र दुर्ग, राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है बच्चों, एकमात्र गिरी दुर्ग, एकमात्र गिरी दुर्ग जिसका संबंध, गिरी दुर्ग जिसका संबंध अरावली से नहीं है, जिसका संबंध किससे नहीं है? जिसका संबंध अरावली से नहीं है, बल्कि अरावली से नहीं है, बल्कि नहीं है, बल्कि किससे बच्चों? बल्कि विंध्याचल पर्वत से है, बल्कि विंध्याचल पर्वत से है। कौन से पर्वत से है? विंध्याचल पर्वत से है। ठीक है भाई, इसका जो है संबंध किससे नहीं है बच्चों? इसका संबंध जो है अरावली से नहीं है, बल्कि विंध्याचल पर्वत से है। कौन से दुर्ग का पूछा जाता है कि संबंध विंध्याचल पर्वत से है भाई, तो ये दुर्ग है कौन सा? ये दुर्ग अपना गागरोन का दुर्ग। यदि अपन बात करेंगे तो खींची राजवंश के संस्थापक देवन सुर देवन सिंह उर्फ धारू ने अपने बहनोई बीजल देव डोड को मारकर इस पर अधिकार किया था। डोड राजपूत के स्थान पर, डोड राजपूत वंश के स्थान पर, वंश के स्थान पर, डोड राजपूत वंश के स्थान पर इस दुर्ग में, इस दुर्ग में, इस दुर्ग में देवन सिंह, इस दुर्ग में देवन सिंह, देवन सिंह कहते हैं उर्फ धारू को, तो देवन सिंह या धारू खींची ने, देवन सिंह ने खींची राजवंश की नींव डाली थी। किसकी नींव? खींची राजवंश की नींव। कहां पर खींची राजवंश की नींव डाली थी? बोलो, ये नींव डाली थी कहां पर? इस दुर्ग में नींव डाली थी। यदि अपन बात करेंगे तो ये देवन सिंह उर्फ धारू कौन था? तो देवन सिंह, देवन सिंह, देवन सिंह उर्फ धारू की बात करते हैं तो देवन सिंह उर्फ धारू ने अपने बहनोई, ने अपने बहनोई, बहनोई मतलब जीजाजी, बहन का पति, तो अपने बहनोई बीजल देव को हराया था। अपने बहनोई बीजल देव को हराया। बोलो किसको हराया था? बीजल देव को हराया था। किसने अपने बहनोई बीजल देव को हराया था? किसने हराया था भाई? देवन सिंह उर्फ धारू ने अपने बहनोई बीजल देव को हराया था। ये बात बिल्कुल ध्यान रखना। यदि अपन बात करेंगे नेक्स्ट तो इस दुर्ग में ध्यान रखना, आगे चल के कालांतर में एक शासक पैदा हुआ जिसका नाम था प्रताप सिंह, यानी संत पीपा। लेकिन संत पीपा जो है बच्चों, ये रामानंद के प्रवचनों से प्रभावित था और संत रामानंद के संपर्क में आ गया। संत रामानंद के बारह शिष्यों में से एक था। संत पीपा की इस दुर्ग में छतरी भी बनी है और संत पीपा ने अपने राजसी वैभव को त्याग कर, अपने राजपाट को छोड़ करके और वैराग्य धारण किया था, भक्ति का मार्ग अपनाया था। इसने ये दुर्ग अपने छोटे भाई अचलदास खींची को दे दिया था। ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है, आगे देखेंगे। इस दुर्ग को, इस दुर्ग को कालांतर में, इस दुर्ग को कालांतर में प्रताप सिंह खींची, प्रताप सिंह यानी पीपा, प्रताप सिंह का नाम क्या था? पीपा, ध्यान रखना। तो प्रताप सिंह को ही पीपा कहते हैं आगे। तो प्रताप सिंह खींची ने, प्रताप सिंह खींची ने अपने छोटे भाई, क्या नाम था छोटे भाई का भाई? अपने छोटे भाई अचलदास खींची को दे दिया, अपने छोटे भाई अचलदास खींची को दे दिया। बोलो किसको दे दिया? अचलदास खींची को दे दिया। किसने दुर्ग दे दिया भाई? दे दिया। तथा तथा संत पीपा ने, तथा संत पीपा ने, संत पीपा ने राजसी वैभव त्याग कर, राजसी वैभव त्याग कर, राजसी वैभव त्याग कर क्या अपना लिया? त्याग कर भक्ति का मार्ग अपनाया। किसका भाई? भक्ति का मार्ग अपनाया था। किसका मार्ग अपनाया था? भक्ति का मार्ग अपनाया था। अगर बात करेंगे संत पीपा, संत पीपा की छतरी, संत पीपा की छतरी इसी दुर्ग में है, इसी दुर्ग में है। तथा संत पीपा का, तथा संत पीपा का जन्म भी इसी दुर्ग में हुआ। तथा संत पीपा का जन्म, संत पीपा का जन्म भी इसी दुर्ग में हुआ, इसी दुर्ग में हुआ। कौन से दुर्ग में हुआ भाई? इसी दुर्ग में हुआ था। कौन से दुर्ग में? गागरोन के दुर्ग में। मेरे बच्चों, संत पीपा रामानंद के शिष्य थे भाई। संत पीपा रामानंद के शिष्य थे, रामानंद के शिष्य थे। कौन रामानंद के शिष्य थे भाई? संत पीपा। यहां तक की बातें आपको क्लियर हो गई होंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। संत पीपा के बारे में अभी अपन ने बात की। कालांतर में चल करके संत पीपा एक बहुत महत्वपूर्ण जो है शासक बना, अगर इसकी बात करेंगे तो। आगे देखते हैं नेक्स्ट, तो इस दुर्ग में संत मिट्ठे शाह की दरगाह भी स्थित है, जिसे अपन कहते हैं हमीमुद्दीन चिश्ती की दरगाह। तो इस दुर्ग में ध्यान से सुना आगे, इस दुर्ग में, इस दुर्ग में औरंगजेब द्वारा, इस दुर्ग में औरंगजेब द्वारा, औरंगजेब द्वारा संत मिट्ठे साहब, संत मिट्ठे साहब जिसको अपन कहते हैं संत मिट्ठे साहब, जिसको अपन कहते हैं हमीमुद्दीन चिश्ती, हमीमुद्दीन चिश्ती, इसको हमीमुद्दीन चिश्ती कहते हैं। तो इस दुर्ग में, इस दुर्ग में औरंगजेब द्वारा संत मिट्टे साहब हमीमुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण करवाया गया, दरगाह का निर्माण करवाया गया बच्चों, दरगाह का निर्माण करवाया गया। देखो यहां पर आपको करवाया गया, यहां पर अगर बात करें ये तो हमीमुद्दीन चिश्ती है, एक हमीमुद्दीन नागौरी और है, इस बात का ध्यान में रखें आप लोग, एक हमीमुद्दीन नागौरी और है, और हमीमुद्दीन नागौरी की बात करेंगे अपन तो देखो एक नोट में एक बात बता रहा हूं, कंफ्यूजन दूर कर लेना। हमीमुद्दीन नागौरी, हमीमुद्दीन नागौरी, नागौरी, हमीमुद्दीन नागौरी यदि अपन बात करेंगे तो सुहारवर्दी, किससे भाई? सुहारवर्दी मत से, सुहारवर्दी मत से, मत के अनुयायी थे, सुहारवर्दी मत के अनुयायी थे। कौन थे भाई? हमीमुद्दीन नागौरी अनुयायी थे। ये दिल्ली के थे। कहाँ के थे भाई? ये दिल्ली के थे। तथा इनकी दरगाह, तथा इनकी दरगाह कहाँ पर स्थित है? तथा इनकी दरगाह कहाँ पर स्थित है? अजमेर में। तथा इनकी दरगाह, सॉरी, तथा इनकी दरगाह नागौर में स्थित है भाई। कहाँ पर स्थित है? नागौर में स्थित है। किनकी दरगाह स्थित है नागौर में बताएंगे? हमीमुद्दीन नागौरी की। बहुत इंपोर्टेंट व्यक्ति हैं हमीमुद्दीन नागौरी, प्रसिद्ध सूफी संत रहे हैं, सुहारवर्दी मत से संबंध रखते हैं। आगे बात करेंगे, ये तो संत मिट्ठे शाह की दरगाह की बात रही। यदि आगे देखेंगे तो इस दुर्ग के चारों ओर जो परकोटा है उसका निर्माण जो है जालिम सिंह झाला ने करवाया था, और इसको अपन कहते हैं जालिम कोट। क्या कहते भाई इसको? जालिम कोट कहते हैं। तो देखो।
इस दुर्ग के चारों तरफ, इस दुर्ग के चारों तरफ, इस दुर्ग के चारों तरफ परकोटे का निर्माण, परकोटे का निर्माण, परकोटे का निर्माण कोटा रियासत के सेनापति, कोटा रियासत के सेनापति, कोटा रियासत के सेनापति जालिम सिंह झाला ने, जालिम सिंह, क्या नाम है इसका? जालिम सिंह झाला। इसको हाड़ौती का क्या कहते हैं? दुर्गादास कहते हैं। जालिम सिंह झाला ने इस दुर्ग के चारों तरफ परकोटे का निर्माण कोटा रियासत के सेनापति जालिम सिंह झाला ने करवाया था। किसने करवाया था भाई? जालिम सिंह झाला ने करवाया था। इस परकोटे को एक नाम भी दिया जाता है, इसलिए इस परकोटे को जालिम कोट कहते हैं। क्या कहते हैं इस परकोटे को? जालिम कोट कहते हैं भाई। इस परकोटे को जालिम कोट परकोटा कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? जालिम कोट कहते हैं। अगर अपन बात करेंगे आगे नेक्स्ट, तो यहाँ पर और भी बहुत बेहतरीन चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पर सौ वर्षीय पंचांग रखा है भाई। यहाँ पर इस दुर्ग में, इस दुर्ग में सौ वर्षीय, इस दुर्ग में सौ वर्षीय पंचांग रखा है, सौ वर्षीय पंचांग रखा है। बोलो क्या रखा है? सौ वर्षीय पंचांग रखा है बच्चों इस दुर्ग में। यहां पर बात करें तो इस दुर्ग के पीछे, इस दुर्ग के पीछे, इस दुर्ग के पीछे गीत कराई, कौन सी भाई? गीत कराई। इस दुर्ग के पीछे गीत कराई नामक घाटी स्थित है। गीत कराई नामक घाटी स्थित है। कौन सी घाटी स्थित है भाई? गीत कराई नामक घाटी स्थित है। अपराधी को सजा देने के लिए, अपराधी को सजा देने के लिए, अपराधी को सजा देने के लिए यहां से देने के लिए यहां से, यहां से फेंक दिया जाता था, यहां से फेंक दिया जाता था। कहां से फेंक दिया जाता था? दुर्ग से फेंक दिया जाता था, ठीक है ना। गीत कराई नामक जो घाटी है वहां से सीधे ही फेंक देते थे बस। किसको? अपराधी को। या तो अपराधी अपराध कबूल कर ले, अगर कबूल भी कर लिया तो अपराधी को सजा भी देनी है, तो सजा देने के लिए इससे बेहतर सजा कोई हो नहीं सकती थी, याद रखना। यहां पर अगर अपन बात करेंगे तो देखो, यदि देखें अपन यहां पर तो एक सवाल और यहां से उठता है, और वो सवाल बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है कि गागरोन का दुर्ग, गागरोन का दुर्ग, गागरोन का दुर्ग गागरोन का दुर्ग खींची चौहानों का, खींची चौहानों का, खींची चौहानों की शान रहा है, खींची चौहानों की शान कहलाता है। क्या कहलाता है? खींची चौहानों की शान कहलाता है। कौन सा दुर्ग? गागरोन का दुर्ग। क्या कहलाता है भाई? खींची चौहानों की शान। यहां तक आपने पढ़ लिया होगा। स्क्रीनशॉट भी अगर आप लेना चाहते हो तो साथ के साथ में स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यही नहीं, यदि अपन बात करें, एक बोलने वाला तोता था। जब आप लोग रावल रतन सिंह और पद्मिनी की कहानी को पढ़ते हैं तो एक बोलने वाला तोता था हीरामन तोता। उस हीरामन तोते के बोलने वाले तोते के वंशज यहाँ पाए जाते हैं। तो यहाँ यहाँ हीरामन तोते के, हीरामन तोते के, हीरामन तोते के ये बोलने वाले तोता था भाई। हीरामन तोता के, किसके भाई? हीरामन तोता। कैसा तोता था भाई? बोलने वाला तोता। तो यहाँ हीरामन तोता, ये कैसा तोता है? बोलने वाला तोता, बोलने वाला तोता है, याद रखना। तो यहाँ हीरामन तोता के वंशज, वंशज गागरोनी तोते, गागरोनी तोते पाए जाते हैं। कौन से तोते पाए जाते हैं? गागरोनी तोते पाए जाते हैं। अगर आपको यहाँ पर बोलने वाले तोते देखने हैं या राजस्थान में आप बोलने वाले तोते देखने हैं तो इस दुर्ग में जाओगे, यहाँ से बोलने वाले तोते आप जो है उन बोलने वाले तोतों को देख सकते हैं। इन्हें गागरोनी तोता कहते हैं। और गागरोनी तोता जो है ध्यान रखना, ये हीरामन तोते के क्या माने जाते हैं? वंशज माने जाते हैं। I hope यहाँ तक बिल्कुल आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट, बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैं आप लोगों को बता रहा हूं। यदि इस दुर्ग की बात करेंगे तो इस दुर्ग का जो नामकरण किया गया है वो नामकरण देवी सिंह खींची के द्वारा किया गया है। और इसमें ध्यान रखना, नामकरण की बात करें तो इस दुर्ग का नामकरण, दुर्ग का नामकरण देवी सिंह खींची, ये वही देवन सिंह और दारू है, तो देवी सिंह खींची के द्वारा, देवी सिंह खींची के द्वारा किया गया। देवी सिंह खींची के द्वारा, किसके द्वारा भाई? देवी सिंह खींची के द्वारा, देवी सिंह खींची के द्वारा किया गया। किस दुर्ग का नामकरण किया गया था बताएंगे। ये दुर्ग था कौन सा दुर्ग, जिस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट दुर्ग है, और इस दुर्ग की बात करेंगे तो ये गागरोन का दुर्ग है। यदि आगे बात करेंगे तो ये दुर्ग जो है बच्चों ध्यान रखना, मधुसूदन का मंदिर भी स्थित है यहाँ पर, जो दुर्जन साल ने बनवाया है। तो इस दुर्ग में इस दुर्ग में मधुसूदन मंदिर, इस दुर्ग में मधुसूदन का मंदिर, मधुसूदन का मंदिर बनवाया किसने? दुर्जन साल ने। मंदिर दुर्जन साल ने बनवाया। बोलो किसने बनवाया? दुर्जन साल ने बनवाया था। किस दुर्ग में बनवाया था भाई? इसी दुर्ग में बनवाया था। यदि आगे बात करेंगे तो इस दुर्ग की, तो इस दुर्ग में देखो कुछ इंपॉर्टेंट महल हैं। तो दुर्ग के महल, दुर्ग में स्थित महल, तो दुर्ग में स्थित सर जी कौन कौन से महल हैं? स्थित महल, तो सर दुर्ग में स्थित महल हैं, जैसे एक महल है इस दुर्ग में अचलदास महल, एक अचलदास महल है, बहुत प्यारा और बहुत शानदार महल है अचलदास महल। सर और बताएंगे, एक दीवाने खास, एक इस पर एक है बहुत इंपॉर्टेंट रंग महल, एक है यदि बात करेंगे तो खींचीमा महल, तो एक है रंग महल, रंग महल है, एक है यदि बात करेंगे तो खींची महल, एक खींची महल है। एक महल की बात करेंगे तो एक महल है दीवानी खास, दीवानी खास है। ये कुछ इंपॉर्टेंट महल हैं। किसके महल हैं? गागरोन के महल। गागरोन की बात करेंगे मेरे बच्चों तो देखो अकबर के काल में क्या था कि नौकर लोगों को, मनसबदारों को दो प्रकार से तनख्वाह दी जाती थी। एक तो नगद भुगतान के रूप में जिसमें पैसे देते थे, और एक में क्या होता था, नगद भुगतान नहीं किया जाता था, पैसे नहीं देते थे, बल्कि एक रियासत दे दी जाती थी, या एक ठिकाना दे दिया जाता था, या एक परगना दे दिया जाता था, या कोई क्षेत्र दे दिया जाता था। तो इस दुर्ग को अकबर के काल में सबसे महत्वपूर्ण बात है, इस दुर्ग को अकबर के काल में और जो बीकानेर का शासक था कल्याणमल, उस कल्याणमल के बड़े पुत्र का नाम था राय सिंह और छोटे पुत्र का नाम था पृथ्वीराज राठौड़। तो इस दुर्ग को पृथ्वीराज राठौड़ के लिए दिया था किसने? अकबर ने। और इसी पृथ्वीराज राठौड़ ने इस दुर्ग में बैठ करके और एक बहुत प्यारा सा शानदार सा ग्रंथ लिखा जिसका नाम था बेली कृष्ण रुक्मणी री ख्वात, जिसको दुरसा आढ़ा ने पढ़ करके उसको पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण बताया था। और एलपी टेसीटोरी ने पृथ्वीराज राठौड़ को क्या कहा था? डिंगल का हेरोन्स। तो ये भी बातें आप लोगों को ध्यान में रखनी है। देखो यदि बात करेंगे पृथ्वीराज राठौड़ को, पृथ्वीराज राठौड़ को।
जो बीकानेर शासक था कल्याणमल, यदि उसकी बात करेंगे तो बीकानेर शासक कल्याणमल, बीकानेर शासक कल्याणमल, कल्याणमल के छोटे पुत्र, के छोटे पुत्र, छोटे पुत्र राय सिंह का छोटा भाई, राय सिंह का छोटा भाई, छोटा भाई, किसका छोटा भाई? राय सिंह का। तो छोटे पुत्र पृथ्वीराज राठौड़ को, पृथ्वीराज राठौड़ को, पृथ्वीराज राठौड़ को ये दुर्ग, पृथ्वीराज राठौड़ को ये दुर्ग अकबर ने, अकबर ने, अकबर ने प्रदान किया था, अकबर ने प्रदान किया था। क्या प्रदान किया था? अकबर ने, ठीक है, ये दुर्ग प्रदान किया था। आगे बात करते हैं तो पृथ्वीराज राठौड़ ने, पृथ्वीराज राठौड़, पृथ्वीराज राठौड़ को एलपी टेसीटोरी ने, एलपी टेसीटोरी ने, एलपी टेसीटोरी ने क्या कहा था? एलपी टेसीटोरी ने डिंगल का हेरोन्स कहा, डिंगल का हेरोन्स का क्या कहा भाई? डिंगल का हेरोन्स कहा था। किसको कहा था डिंगल का हेरोन्स? पृथ्वीराज राठौड़ को। किसने? एलपी टेसीटोरी ने। यदि अपन बात करेंगे तो पृथ्वीराज राठौड़ ने, पृथ्वीराज राठौड़ ने इसी दुर्ग में बैठकर, इसी दुर्ग में बैठकर एक ग्रंथ लिखा बहुत शानदार। इसी दुर्ग में बैठकर बेली कृष्ण रुक्मणी की, बेली कृष्ण, बेली कृष्ण रुक्मणी री, बेली कृष्ण रुक्मणी री, रुक्मणी री ग्रंथ की रचना की। बोलो किस ग्रंथ की रचना की? बेली कृष्ण रुक्मणी री ग्रंथ की रचना की। यदि देखो यहां से अगर अपन बात करेंगे तो ये जो दुर्ग है, ध्यान रखना, सॉरी ये जो ग्रंथ है दुरसा आढ़ा ने इस ग्रंथ को क्या कहा? दुरसा आढ़ा ने, दुरसा आढ़ा ने इस ग्रंथ को क्या बोला था? इस ग्रंथ को पांचवा वेद, इस ग्रंथ को पांचवा तो वेद कहा था। वेदों की संख्या कितनी है? चार। तो पांचवा वेद कहा था, पांचवा वेद वह उन्नीसवा पुराण कहा था। कौन सा वा पुराण कहा था भाई? बुन्नी उन्नीसवा पुराण कहा था। किसने उन्नीसवा पुराण कहा था भाई? बेली कृष्ण रुक्मणी ख्वात को याद रखना। किसने? दुरसा आढ़ा ने। क्या कहा? पांचवा वेद कहा था और उन्नीसवा पुराण कहा था। I hope यहां तक आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अब इस दुर्ग में दो साके हुए हैं भैया, इस दुर्ग में दो साके हुए हैं। इस दुर्ग में दो साके हुए हैं। कितने साके हुए हैं भाई? दो साके हुए हैं। सर ये दो साके कब कब हुए हैं बता देंगे आप लोग। कौन सा दुर्ग है राजस्थान का जिसमें दो साके संपन्न हुए हैं? सर ये गागरोन का दुर्ग है। हालांकि और भी दुर्ग हैं जिनमें भी साके हुए हैं, पर देखो इस दुर्ग में भी दो साके हुए हैं, याद रखना। सिवाना में भी दो साके हुए हैं अगर अपन बात करें तो। और यदि अपन देखें तो देखो जैसलमेर में अढ़ाई साके हुए हैं, और यदि देखें तो देखो रणथंभौर में एक साका हुआ है, जालोर में एक साका, भटनेर में एक साका और चित्तौड़गढ़ में सर्वाधिक तीन साके हुए हैं। तो दो साके हुए हैं। सर ये दो साके कब हुए हैं? तो देखो सबसे पहले बात करेंगे प्रथम साका। सर प्रथम साका कब हुआ ये बताना है। सर प्रथम साका हुआ चौदह सौ चौवालीस, सॉरी चौदह सौ तेईस ईस्वी में, चौदह सौ तेईस ईस्वी में हुआ। इस समय दुर्ग का शासक, इस समय यहाँ का शासक कौन था भाई? इस समय यहाँ का शासक, यहाँ का शासक कौन था? तो इस समय यहाँ का शासक अचलदास खींची था। बोलो कौन था? अचलदास खींची था यहाँ का शासक। कौन था? अचलदास खींची था। यदि बात करेंगे तो इस समय आक्रमण किसने किया? इस समय दुर्ग पर आक्रमण, इस समय दुर्ग पर आक्रमण किसने किया? दुर्ग पर आक्रमण किया किसने? आक्रमण किया था तो दुर्ग पर आक्रमण किया था किसने? अलप खाने। अलप खाने आक्रमण किया था, जिसको अपन कहते हैं होशंगा सहा, जिसको होशंगा सहा कहते हैं, याद रखना। होशंगा सहा ने इस साके का उल्लेख, इस साके का उल्लेख, इस साके का उल्लेख शिवदास गाडर उल्लेख, इस साके का उल्लेख कहां मिलता है? उल्लेख शिवदास गाडर, शिवदास गाडर, शिवदास गाडर के ग्रंथ, शिवदास गाडर के ग्रंथ, ये अचलदास खींची का दरबारी विद्वान था, ग्रंथ अचलदास खींचीरी बचनिका में मिलता है। किसमें मिलता है? अचलदास खींचीरी बचनिका में मिलता है। अचलदास खींचीरी बचनिका किसमें मिलता है? अचलदास खींचीरी बचनिका में मिलता है, ठीक है ना। किसका उल्लेख मिलता है? इस साखे का उल्लेख मिलता है। अचलदास खींचीरी बचनिका शिवदास गाडर ने लिखी। और शिवदास गाडर किसके दरबार में रहते थे? तो शिवदास गाडड़ जो हैं, शिवदास गाडड़ अचलदास खींची के, अचलदास खींची के दरबारी विद्वान थे। अचलदास खींची के दरबारी विद्वान थे। कौन दरबारी विद्वान थे भाई ये? शिवदास गाडड़। शिवदास गाडड़ दरबारी विद्वान थे किसके? अचलदास खींची के। I hope यहां तक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब दूसरा साका होगा चौदह सौ चौवालीस में। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण साका था, चौदह सौ चौवालीस में होगा यदि अपन बात करेंगे तो। और पहला साका अपन ने पढ़ा ही है। दूसरा साका अगर देखेंगे तो चौदह सौ चौवालीस में जो पालन सिंह के समय हुआ था, याद रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट साका है ये यदि इस साके की बात करेंगे तो। और ये साका जो हुआ है, यदि इस साके की बात करेंगे तो बेटा इस साके में ये भांजा था किसका? ये भांजा था, ध्यान रखना किसका? कुंभा का। तो कुंभा ने धी, धी, धीरज देव को भेजा था कुछ सेना लेकर के कि भाई जाओ जाके पालन सिंह की मेरे भांजे की मदद करो। तो दूसरे साके की बात करेंगे तो दूसरा साका सर कब हुआ? दूसरा साका ये हुआ चौदह सौ चौवालीस में। सर चौदह सौ चौवालीस में इस समय यहाँ का शासक कौन था? इस समय यहाँ का शासक, समय यहाँ का शासक कौन था? यहाँ का शासक पालन सिंह था। कौन था भाई? पालन सिंह खींची। पालन सिंह खींची था भाई। कौन था यहाँ का शासक? पालन सिंह खींची था। अब पालन सिंह की बात करेंगे तो ये अचलदास का पुत्र है, अचलदास खींची का पुत्र है। किसका पुत्र है? अचलदास खींची का पुत्र। और दूसरी बात करेंगे तो महाराणा कुंभा का भांजा है, महाराणा कुंभा का भांजा, महाराणा कुंभा जो कहाँ के हैं? मेवाड़, ठीक है ना, मेवाड़ का भांजा है, महाराणा कुंभा का भांजा है ये। यदि बात करेंगे तो इस समय दुर्ग पर, इस समय दुर्ग पर, इस समय दुर्ग पर आक्रमण, दुर्ग पर आक्रमण किसने किया? तो इस समय दुर्ग पर आक्रमण महमूद खिलजी। किसने भाई? महमूद खिलजी। कहाँ का शासक था? महमूद खिलजी प्रथम मालवा शासक। कहाँ का शासक है ये? मालवा शासक है। तो महमूद खिलजी फर्स्ट ने किया था। किसने किया था भाई? महमूद खिलजी फर्स्ट ने किया था। यदि बात करेंगे महाराणा कुंभा ने, कुंभा ने भांजे की मदद के लिए, भांजे की मदद के लिए किसको भेजा था भाई? भांजे की मदद के लिए धीरज देव को भेजा, धीरज देव को भेजा था। धीरज देव को सैनिकों सहित भेजा था, सैनिकों सहित भेजा था।
किसके सहित भेजा था? सैनिकों सहित भेजा था। किसको भेजा था? धीरज देव को। यदि आगे बात करेंगे तो बच्चों, यदि इस दुर्ग में साका हुआ और महमूद खिलजी फर्स्ट ने, किसने भाई? महमूद खिलजी फर्स्ट ने इस दुर्ग को जीतकर, इस दुर्ग को जीतकर, इस दुर्ग को जीतकर इसका नाम क्या कर दिया? इस दुर्ग को जीतकर इसका नाम, इसका नाम मुस्तफाबाद कर दिया। बोलो क्या कर दिया? मुस्तफाबाद कर दिया। किस दुर्ग का नाम कर दिया था? मुस्तफाबाद बताएंगे इस दुर्ग का, गागरोन के दुर्ग का। ये दूसरा शाखा था। दो शाखे, एक तो अचलदास खिलजी के समय, एक पालन सिंह के समय, एक 1423 में, एक 1444 में। एक ध्यान रखना, एक के समय आक्रमण अलप खाने या होशंगा शाह ने और दूसरे के समय जो है महमूद खिलजी सेक-, महमूद खिलजी फर्स्ट ने किया था। तो ये आक्रमण हुआ। पहले का उल्लेख एक शिवदास गाडर के ग्रंथ अचलदास खींची बचनिका में मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट शाखें हैं दोनों शाखों की दृष्टिकोण से अगर बातों को देखें तो। और देखो यदि अपन बात करें अगले, ध्यान रखना यहाँ पर महत्वपूर्ण जो है दुर्ग के बारे में, एक दुर्ग तो ये हो गया, अगले दुर्ग के बारे में भी अपन चर्चा करते हैं। तो अगला दुर्ग भी बहुत शानदार दुर्ग है। यदि इस दुर्ग को देखें तो इस दुर्ग का निर्माण करवाया गया है, ध्यान रखना किसके द्वारा? बरसिंह हाडा के द्वारा। ये दुर्ग मेरे हिसाब से आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट। अब अगला दुर्ग है, देखो इस दुर्ग का नाम है, यदि बात करेंगे अपन, बहुत इंपॉर्टेंट दुर्ग है ये, और इस दुर्ग की बात करेंगे, इसका नाम है बूंदी का किला। बूंदी का किला है, बूंदी का किला है, इसको अपन कहते हैं बूंदी का किला, इसको कहते हैं, ध्यान रखना। अन्य नाम है, अन्य नाम क्या क्या हैं इसके, अन्य नाम है इसके, ध्यान रखना। एक तो इसको कहते हैं तारागढ़, तारागढ़ कहते हैं क्योंकि तारे के आकार की आकृति है इसकी, देख सकते हैं तारे के आकार की आकृति, आकार की आकृति है इसकी, इसलिए इसको तारागढ़ कहते हैं। एक बात तो आप ये ध्यान रखना। दूसरा, इसी दुर्ग को कहते हैं भूत प्रेतों का दुर्ग, भूत प्रेतों का दुर्ग कहते हैं, भूत प्रेतों का दुर्ग कहते हैं, ठीक है ना। भूत प्रेतों द्वारा निर्मित दुर्ग, भूत प्रेतों द्वारा निर्मित दुर्ग कहते हैं इसको, द्वारा निर्मित दुर्ग। और क्या कहते हैं इसको? भूत प्रेतों द्वारा निर्मित दुर्ग कहते हैं। और इसको कहते हैं तिलिस्मी किला, तिलिस्मी किला कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? तिलिस्मी किला कहते हैं। ये बात भी आप ध्यान में रखना। क्या कहते हैं इसको भाई? तिलिस्मी किला कहते हैं। कौन से दुर्ग को तिलिस्मी किला कहते हैं? बूंदी के किले को। बहुत ही इंपॉर्टेंट दुर्ग है बूंदी का किला, तिलिस्मी किला कहलाता है। अब आगे बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। सबसे पहली बात आती है निर्माण की, कि सर इसका निर्माण किसने करवाया है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो निर्माण जो करवाया है ध्यान रखना इसका, वो निर्माण करवाया है किसने? बरसिंह हाडा ने। बरसिंह हाडा ने करवाया है, जिसको अपन देवी सिंह हाडा कहते हैं। देवी सिंह हाडा ने, देवी सिंह हाडा ने इसका निर्माण करवाया। ध्यान रखना, हाड़ौती अंचल का, हाड़ौती अंचल का, हाड़ौती अंचल का या आंचल का सबसे सबसे मजबूत दुर्ग है ये। सबसे मजबूत दुर्ग कौन सा सबसे मजबूत दुर्ग है बताएंगे? ये बूंदी का किला। बूंदी के किले की बात करते हैं तो यहाँ पर एक बहुत बेहतरीन तोप रखी है जिसका निर्माण करवाया, जिस जो है गर्भगुंजन तोप, बहुत बेहतरीन तोप है। सबसे पहले तो इसके बारे में एक व्यक्ति है रूपयार्ड किलपिंग, इसकी टिप्पणी सुनेंगे। रूपयार्ड किलपिंग ने क्या कहा इसके बारे में? तो रूपयार्ड किलपिंग, रूपयार्ड किलपिंग इस दुर्ग के बारे में, इस दुर्ग के बारे में कहा, बारे में कहा कि इस दुर्ग के बारे में कहा कि इसका निर्माण शायद, इसका निर्माण शायद भूत व प्रेतों ने करवाया है। किसने करवाया इसका निर्माण? शायद भूत व प्रेतों ने करवाया है, भूत व प्रेतों ने करवाया है। किसका निर्माण करवाया है भूत और प्रेतों ने? ये निर्माण करवाया है किसका? बूंदी के किले का। बहुत महत्वपूर्ण दुर्ग है भाई। बूंदी के किले का निर्माण शायद भूत प्रेतों ने करवाया है, ये कहा है, ध्यान रखना। यदि आगे बात करेंगे तो इस दुर्ग में ध्यान रखें भीम बुर्ज भी स्थित है और अनिरुद्ध सिंह ने यहाँ पर रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था। आगे बात करते हैं तो इस दुर्ग में भीम बुर्ज स्थित है, इस दुर्ग में भीम बुर्ज स्थित है। बोलो कौन सी बुर्ज स्थित है बताएंगे? भीम बुर्ज स्थित है। यदि अपन बात करेंगे तो इस दुर्ग में अनिरुद्ध सिंह ने, इस दुर्ग में अनिरुद्ध सिंह ने, किसने भाई? अनिरुद्ध सिंह ने रानी जी की बावड़ी, अनिरुद्ध सिंह ने रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था। रानी जी की बावड़ी का, किसका भाई? रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था। किसने निर्माण करवाया था? ये निर्माण करवाया था किसने? ये निर्माण करवाया था अनिरुद्ध सिंह ने। किसकी बावड़ी का? ये जो बावड़ी दिख रही है ना, रानी जी की बावड़ी है, तो रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया है अनिरुद्ध सिंह ने। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यदि इस दुर्ग की बात करेंगे तो इस दुर्ग में गर्भ गुंजन तोप रखी है। कौन सी तोप रखी है? गर्भ गुंजन तोप। सर्व गर्भ गुंजन तोप के बारे में बताओ थोड़ा सा, क्या है गर्भ गुंजन तोप? ठीक है, बहुत भारी तोप है ये, बहुत भारी भारी व बहुत आवाज करने वाली तोप है, बहुत आवाज करने वाली तोप, आवाज करने वाली तोप। सर कितनी आवाज करने वाली तोप है ये? ऐसा ध्यान रखना, जो बहुत भारी और आवाज करने वाली तोप है, तो इसको चलाने के बाद, इसको चलाने के बाद तोपची को चलाने के बाद तोपची को कहाँ कूदना पड़ता था? बाद तोपची को पानी में, तोपची को पानी में कूदना पड़ता था, तोपची को पानी में कूदना पड़ता था। बोलो किसमें कूदना पड़ता था भाई? पानी में कूदना पड़ता था। किसको चलाने के बाद? गर्भ गुंजन तोप को। यदि अपन बात करेंगे तो इस, ध्यान रखना, तोप को चलाने के बाद पानी में कूदना पड़ता था, तो इस तोप को चलाने पर, इस तोप को चलाने पर पक्षियों के गर्भ गिर जाते थे। चलाने पर पक्षियों के गर्भ गिर जाते थे, पक्षियों के गर्भ गिर जाते थे। क्या कहते हैं इसलिए इसे? गर्भ गिर जाते थे, इसलिए इसको क्या कहते हैं? गिर जाते थे, इसलिए इसे कहते हैं क्या? गर्भ गुंजन तोप। इसलिए इसे गर्भ गुंजन तोप कहते हैं, इसलिए इसे गर्भ गुंजन तोप कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? गर्भ गुंजन तोप कहते हैं। किसको गर्भ गुंजन तोप कहते हैं भाई? इस तोप को याद रखना। कौन सी तोप को? गर्भ गुंजन तोप को। यदि अपन देखेंगे तो रंग विलास नामक चित्रशाला इसी दुर्ग में उम्मीद सिंह हाड़ा ने बनवाई थी, यदि अपन देखें तो, और भित्ति चित्रण के लिए जाना भी जाता है ये दुर्ग। यह दुर्ग भित्ति चित्रण के लिए जाना जाता है। किसके लिए जाना जाता है भाई? भित्ति चित्रण। यह दुर्ग भित्ति चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है भाई? भित्ति चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा दुर्ग बताएंगे? बूंदी का किला। यहाँ, यहाँ रंगशाला, क्या भाई? यहाँ पर रंगशाला, जिसको अपन चित्रशाला कहते हैं, तो यहाँ चित्रशाला का निर्माण, यहाँ चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? निर्माण उम्मेद सिंह ने करवाया था। बोलो किसने करवाया था? उम्मेद सिंह हाडा ने करवाया था। किसका निर्माण करवाया था भाई? ये चित्रशाला का निर्माण करवाया था। यहां तक आप लोगों इसको समझ गए होंगे। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, हाड़ौती आंचल का सबसे प्राचीनतम दुर्ग है और यदि अपन देखेंगे तो यहाँ पर चौरासी खंभों की एक छतरी भी बनी हुई है, ये भी बात ध्यान रखना। छतरियों में इसके बारे में स्पेशल पढ़ेंगे अपन। चौरासी खंभों की, चौरासी खंभों की, या यूं कह दो सर्वाधिक खंभों की छतरी, सर्वाधिक खंभों की छतरी, सर्वाधिक खंभों की छतरी, सर्वाधिक खंभों की छतरी राजस्थान में, छतरी राजस्थान में इसी दुर्ग में है बच्चों, राजस्थान में इसी दुर्ग में है। कौन से दुर्ग में है भाई? इसी दुर्ग में है। कौन से में? बूंदी के किले में। यदि बूंदी के किले की आगे बात करते हैं तो सर्वाधिक चौरासी खंभों की छतरी स्थित है, याद रखना। मेवाड़ शासक लाखा ने, मेवाड़ शासक महाराणा लाखा ने, महाराणा लाखा ने, महाराणा लाखा ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए, अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए, आ चुका है एग्जाम में, अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए, अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए, ध्यान रखना, पूरी करने के लिए इस दुर्ग में, इस सॉरी, अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए नकली, नकली तारागढ़ दुर्ग बनाकर जीता था, तारागढ़ दुर्ग को जीता था, दुर्ग को जीता था। उसके लिए भी एक व्यक्ति ने जान की बाजी लगा दी थी। इसके लिए भी, इसके लिए भी कुंभा हाड़ा, ये कुंभा हाड़ा अलग है, कुंभा हाड़ा ने अपनी जान की बाजी लगा दी थी। अपनी जान की क्या लगा दी? अपनी जान की बाजी लगा दी थी। किसने बाजी लगा दी थी? कुंभा हाड़ा ने। ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। मेरे हिसाब से यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। कुंभा हाड़ा ने अपने जान की बाजी लगाई थी महाराणा लाखा के समय, कौन से दुर्ग को लेकर के? तो ये बड़ा महत्वपूर्ण दुर्ग बूंदी का किला, तिलिस्मी किला तो इसको कहेंगे ही अपन, जानते हैं इसके बारे में कि भाई इसको क्या कहते हैं अपन, तिलिस्मी किला कहते हैं बकायदा यदि इसकी चर्चा करें तो। और बहुत शानदार दुर्ग है। यदि इस दुर्ग के बारे में देखेंगे अपन तो कई, ध्यान रखना, जो है शताब्दियां इसने देखी हैं। इस दुर्ग की बात करें अपन, इसके अलावा भी राजस्थान के इस क्षेत्र में और भी कई दुर्ग स्थित हैं, जैसे शेरगढ़ का दुर्ग भी इस जो है क्षेत्र में स्थित है यदि अपन बात करें तो। इसके अलावा कोटा का दुर्ग भी इसी क्षेत्र में स्थित है। कोटा दुर्ग बहुत बेहतरीन दुर्ग जो राजस्थान का, और इसका परकोटा बहुत शानदार बताया था किसने, परकोटे को शानदार बोला था किसने बताया था, कर्नल जेम्स टॉड ने। हाँ भाई, यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी किसी भी प्रकार की। आगे चलते हैं अपन। अब देखो इसी क्षेत्र का एक दुर्ग है जिसका नाम है शेरगढ़ का दुर्ग। ध्यान रखना, शेरगढ़ के दुर्ग भी राजस्थान में दो हैं। आगे बात करें तो एक है, ध्यान रखना, इस दुर्ग में शाहाबाद का दुर्ग। ध्यान रखें, आगे चलते हैं यहाँ पर तो एक दुर्ग है शाहाबाद का दुर्ग, शाहाबाद दुर्ग। शाहाबाद दुर्ग की बात करते हैं तो यह बारां में स्थित है, यह बारां जिले में स्थित है। और वो कहाँ पर, बारां जिले में स्थित है। ठीक है, बारां हाड़ौती में पड़ता है तो बारां जिले में स्थित है। निर्माण की बात करेंगे तो चौहान राजा मुकुट देव ने निर्माण करवाया था इसका निर्माण, चौहान राजा मुकुट देव ने, चौहान राजा मुकुट देव ने निर्माण करवाया इसका, मुकुट देव ने। इसका निर्माण करवाया चौहान राजा मुकुट देव ने इस दुर्ग का। जहांगीर के नाम पर इसका नाम सलीमाबाद भी रखा गया था। जहांगीर के नाम पर इसका नाम सलीमाबाद रखा गया। इसका नाम क्या रखा गया? सलीमाबाद रखा गया भैया, इसका नाम सलीमाबाद रखा गया। किसके नाम पर रखा गया था बताएंगे? जहांगीर के नाम पर। एक और इंपॉर्टेंट बात कि इसमें नवल बाण तोप रखी है, इसमें नवल बाण तोप रखी है भाई, नवल बाण तोप रखी है। कौन से दुर्ग में रखी है ये तोप? शाहाबाद दुर्ग में। अगला दुर्ग की बात करेंगे तो अगला दुर्ग है शेरगढ़ का दुर्ग। बोलो कौन सा दुर्ग है? शेरगढ़ का दुर्ग है। इसे कोषवर्धन कहते हैं, ये ध्यान रखना, इसे कोषवर्धन कहते हैं भैया, इसे कोषवर्धन कहते हैं। कौन से दुर्ग को कोषवर्धन कहते हैं? इसी दुर्ग को। शेरगढ़ का जो दुर्ग है ना, ये भी बारां में भाई, ये बात ध्यान रखना, ये भी बारां में। अगर अपन बात करेंगे तो इसका निर्माण जो करवाया था, ध्यान रखना, यह दुर्ग, यह दुर्ग झालरों, यह दुर्ग झालाओं, झालाओं और हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है, और हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है।
बोलो किसके लिए प्रसिद्ध है? झालाओं और हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है। ध्यान रखना, अमीर खां पिंडारी ने बचने के लिए इस दुर्ग में शरण ली थी। अमीर खां पिंडारी ने, अमीर खां पिंडारी ने इस दुर्ग में, पिंडारी ने अंग्रेजों से बचने के लिए, किससे बचने के लिए भाई? अंग्रेजों से बचने के लिए, अंग्रेजों से बचने के लिए इस दुर्ग में शरण ली थी। इस दुर्ग में शरण ली थी। किसने शरण ली थी भाई? ये ली थी किसने? अमीर खां पिंडारी ने। यदि इस दुर्ग की बात करते हैं तो इस दुर्ग में ध्यान रखना, इस दुर्ग में किसने शरण ली है? अमीर खां पिंडारी ने अंग्रेजों से बचने के लिए। और इस दुर्ग का निर्माण किसने करवाया है? इस दुर्ग का निर्माण जो है नागवंश के शासकों ने करवाया है। नागवंश के या शिशुनाग वंश के शासकों ने करवाया, शासकों ने करवाया था। किसका निर्माण करवाया था? इस दुर्ग का। यदि आगे बात करेंगे कौन से दुर्ग का? शेरगढ़ दुर्ग का। इस यह दुर्ग, यह दुर्ग शेरगढ़, यह दुर्ग शेरगढ़ अभ्यारण्य में, शेरगढ़ अभ्यारण्य में परवन नदी के किनारे स्थित है। परवन नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित है भाई? परवन नदी के किनारे स्थित है। कौन सा दुर्ग स्थित है बताएंगे? ये शेरगढ़ का दुर्ग बारह का जो है। एक शेरगढ़ और है, याद रखना, अगर अपन बात करेंगे तो एक शेरगढ़ और है, वो भी इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, और ये धौलपुर में स्थित है, याद रखना। शेरगढ़, अन्य शेरगढ़ की बात करते हैं तो एक शेरगढ़ दुर्ग और है, और ये शेरगढ़ दुर्ग कहाँ है? धौलपुर में। ये धौलपुर में है बच्चों, याद रखना। ये अन्य शेरगढ़ है। यदि इसको कहते हैं, ध्यान रखना, इस दुर्ग को, इस दुर्ग को क्या कहते हैं? दक्षिण की चाबी। इस दुर्ग को दक्षिण की चाबी कहते हैं। बोलो क्या कहते हैं? दक्षिण की चाबी, दक्षिण की चाबी कहते हैं इस दुर्ग को, याद रखना। इस दुर्ग को दक्षिण की चाबी कहते हैं। बोलो क्या कहते हैं? दक्षिण की चाबी कहते हैं। यदि अपन बात करेंगे शेर शाह सूरी ने, शेर शाह सूरी ने, ध्यान रखना, शेर शाह सूरी ने इस दुर्ग का, सूरी ने इस दुर्ग का जीर्णोद्धार करवाया था। इस दुर्ग का जीर्णोद्धार करवाया। किसने जीर्णोद्धार करवाया? शेरशाह सूरी ने जीर्णोद्धार करवाया था। किसने जीर्णोद्धार करवाया था? शेरशाह सूरी ने। इस दुर्ग की बात करते हैं तो इस दुर्ग में ध्यान रखना मीर सैयद की मजार, इस दुर्ग में मीर सैयद की मजार, मीर सैयद की मजार स्थित है, मजार स्थित है। देखो एक तो मीर सैयद हुसैन खिंवसर मीरान साहब की दरगाह, वो तो कहां पर स्थित है? अजमेर के दुर्ग में। यहाँ मीर सैयद की मजार स्थित है, याद रखना। और देखो इस दुर्ग में हुन हुनकार, इस दुर्ग में हुन हुनकार कौन सी भाई? हुन हुनकार तोप रखी है, हुन हुनकार तोप रखी है। कौन से दुर्ग में तोप रखी है बताएंगे? ये रखी है किस दुर्ग में? शेरगढ़ दुर्ग में। I hope यहां तक आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया होगा। हुन हुनकार तोप कहाँ रखी है भाई? शेरगढ़ दुर्ग में। कौन से वाले शेरगढ़ दुर्ग में? ये रखी है धौलपुर वाले शेरगढ़ दुर्ग में। हाँ भाई, यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल। अपन ने देखो धौलपुर वाला शेरगढ़ दुर्ग पढ़ा, इसके अलावा देखो बारह वाले दो दुर्ग पढ़े, शाहबाद दुर्ग और शेरगढ़ दुर्ग, ठीक है। इसके अलावा देखो गर्भगुंजन तोप के बारे में नहीं, तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी का है उसके बारे में पढ़ा, और एक अपन ने डिस्कस किया गागरोन का दुर्ग। मैं सभी विद्यार्थियों से फिर से कहता हूं, quality education ऐप में विशेष छूट अगर आपको लेनी है तो जो छूट संस्था के माध्यम से मिल रही है वो तो मिल ही रही है, आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं एम एस टेन के नाम से, एम एस टेन के नाम से, और अतिरिक्त आपको दस परसेंट छूट मिलेगी। ये कोड आप लगाना ना भूलें अगर कोई नया कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो। आप चाहे किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं जो राजस्थान से संबंधित है, चाहे वो टीचर भर्ती हो, चाहे ध्यान रखना सीटी हो, पटवार हो, एलडीसी हो, चाहे RAS हो, ध्यान रखना चाहे राजस्थान पुलिस एसआई हो, जेलर पुलिस हो, तो आप यहां से कोर्स परचेज कर सकते हैं। और एम एस टेन जो कोड है इसको दर्ज करके दस परसेंट की अतिरिक्त छूट प्राप्त कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत सभी को। Thank you, salute सभी को।